हेलो स्टूडेंट्स, आज इस वीडियो में हम chapter two fractions and decimals exercise 2.2 से क्वेश्चन नंबर थ्री सोल्व करेंगे। तो क्वेश्चन नंबर थ्री देखिए, multiply and reduce to lowest form and convert into a mixed fraction. इस क्वेश्चन में हमें देखिए कुछ पार्ट्स दिए गए हैं, हमें क्या करना है, हमें उनमें मल्टीप्लाई करना है, फिर उन्हें लोवेस्ट फॉर्म में रिड्यूस करना है और फिर मिक्स्ड फ्रैक्शन में कन्वर्ट करना है। ठीक है, जैसे कि फर्स्ट पार्ट हमें दिया गया है seven into three upon five. ठीक है, अब देखिए सबसे पहले तो हम ये देखेंगे कि क्या न्यूमिरेटर और डिनोमिनेटर किसी एक ही नंबर से डिवाइड हो रहे हैं वन के अलावा। तो यहाँ पे देखिए थ्री और फाइव, ये न्यूमिरेटर डिनोमिनेटर है, ये दोनों नंबर्स वन के अलावा किसी एक ही नंबर से डिवाइड नहीं हो रहे हैं। इसी तरह सेवन और फाइव, ये न्यूमिरेटर है और ये डिनोमिनेटर है, यहाँ पे भी देखिए सेवन और फाइव वन के अलावा किसी एक ही नंबर से डिवाइड नहीं हो रहे हैं। तो अब हम इसमें मल्टीप्लाई करेंगे। मल्टीप्लाई कैसे करेंगे, देखिए न्यूमिरेटर को न्यूमिरेटर से मल्टीप्लाई करते हैं और डिनोमिनेटर को डिनोमिनेटर से मल्टीप्लाई करते हैं। ठीक है, तो देखिए सेवन को थ्री से मल्टीप्लाई करेंगे क्या आएगा, ट्वेंटी वन। तो सेवन और थ्री को मल्टीप्लाई करने पर क्या आएगा, देखिए सेवन थ्री सा ट्वेंटी वन। ठीक है, तो देखिए न्यूमिरेटर को न्यूमिरेटर से मल्टीप्लाई कर दिया, अब डिनोमिनेटर को डिनोमिनेटर से मल्टीप्लाई करना है। देखिए जिस नंबर के अपॉन में कुछ ना दिया हो यानी उसके अपॉन में वन है, यानी सेवन के अपॉन में क्या है वन। ठीक है, तो वन और फाइव को मल्टीप्लाई करेंगे क्या आएगा, फाइव आएगा, तो यानी क्या आया ट्वेंटी वन अपॉन फाइव। ठीक है, तो देखिए हमने यहाँ मल्टीप्लाई कर दिया, क्या है ट्वेंटी वन अपॉन फाइव। अब इसे लोवेस्ट फॉर्म में लिखना है। देखिए जब न्यूमिरेटर और डिनोमिनेटर वन के अलावा किसी एक ही नंबर से डिवाइड ना हो तो वो लोवेस्ट फॉर्म होती है। तो यहाँ पे देखिए ट्वेंटी वन और फाइव ये दोनों वन के अलावा किसी एक ही नंबर से डिवाइड नहीं हो रहे हैं, तो ट्वेंटी वन अपॉन फाइव ये लोवेस्ट फॉर्म ही है। अब इसे मिक्स्ड फ्रैक्शन में लिखना है, उन्होंने कहा है ना कि convert into a mixed fraction, तो अब ट्वेंटी वन अपॉन फाइव को मिक्स्ड फ्रैक्शन में लिखना है। कैसे लिखेंगे, देखिए ट्वेंटी वन को फाइव से डिवाइड कर देंगे, ट्वेंटी वन को फाइव से डिवाइड करेंगे, देखिए फाइव फोर ज़ा ट्वेंटी, वन में से ज़ीरो माइनस करेंगे क्या आएगा वन, रिमाइंडर क्या बचा वन। तो मिक्स्ड फ्रैक्शन में से कैसे लिखेंगे, देखिए four and one upon five इस तरह से लिखेंगे, four and one upon five, one upon five. Second part देखिए दिया गया four into one upon three. अब सबसे पहले हम ये देखेंगे कि क्या न्यूमिरेटर और डिनोमिनेटर वन के अलावा किसी एक ही नंबर से डिवाइड हो रहे हैं। तो देखिए वन और थ्री ये दोनों एक ही नंबर से डिवाइड नहीं हो रहे हैं, फोर और थ्री ये भी वन के अलावा किसी एक ही नंबर से डिवाइड नहीं हो रहे हैं। तो अब हम इन्हें मल्टीप्लाई कर लेंगे, न्यूमिरेटर को न्यूमिरेटर से मल्टीप्लाई करेंगे और डिनोमिनेटर को डिनोमिनेटर से। तो देखिए फोर और वन को मल्टीप्लाई करेंगे, फोर को वन से मल्टीप्लाई करा क्या आया फोर, और अपॉन में क्या आ जाएगा, देखिए जिस नंबर के डिनोमिनेटर में कुछ ना दो यानी उसके अपॉन में क्या होता है वन, यहाँ फोर के अपॉन में वन है तो वन को थ्री से मल्टीप्लाई करेंगे क्या आएगा थ्री आएगा। तो मल्टीप्लाई करने पर क्या आया फोर अपॉन थ्री। अब फोर अपॉन थ्री को लोवेस्ट फॉर्म में लिखना है, तो देखिए फोर और थ्री ये दोनों वन के अलावा किसी एक ही नंबर से डिवाइड नहीं हो रहे हैं, तो फोर अपॉन थ्री ये इसकी लोवेस्ट फॉर्म में ही है। ठीक है, अब इसे मिक्स्ड फ्रैक्शन में लिखना है तो कैसे लिखेंगे, फोर को थ्री से डिवाइड कर देंगे।
थ्री वन ज़ा थ्री, फोर में से थ्री माइनस करा के आया वन। तो इसे मिक्स फ्रैक्शन में कैसे लिखेंगे? One and one upon three, one and one upon three. अब थर्ड पार्ट देखिए दिया गया two into six upon seven. ठीक है, अब इसमें भी सबसे पहले देखेंगे क्या न्यूमरेटर डिनोमिनेटर वन के अलावा किसी एक ही नंबर से डिवाइड हो रहे हैं। तो देखिए सिक्स और सेवन ये दोनों वन के अलावा किसी और एक ही नंबर से डिवाइड नहीं हो रहे, ना ही टू और सेवन वन के अलावा किसी एक ही नंबर से डिवाइड हो रहे। तब हम इन्हें मल्टीप्लाई कर लेंगे। तो मल्टीप्लाई करेंगे न्यूमरेटर को न्यूमरेटर से मल्टीप्लाई करा, टू को सिक्स से मल्टीप्लाई करेंगे क्या आएगा, टू सिक्स या ट्वेल्व अपॉन में डिनोमिनेटर को डिनोमिनेटर से मल्टीप्लाई करेंगे, टू के अपॉन में क्या है वन, जिस नंबर के अपॉन में कुछ ना हो यानी उसके अपॉन में वन होता है, वन को सेवन से मल्टीप्लाई करा क्या आया सेवन। तो मल्टीप्लाई करने पर ट्वेल्व अपॉन सेवन आया। अब ट्वेल्व अपॉन सेवन को लोवेस्ट फॉर्म में लिखना है। तो देखिए ट्वेल्व और सेवन ये दोनों वन के अलावा किसी एक ही नंबर से डिवाइड नहीं हो रहे हैं, तो ट्वेल्व अपॉन सेवन ये लोवेस्ट फॉर्म में ही है। अब ट्वेल्व अपॉन सेवन को मिक्स फ्रैक्शन में लिखेंगे तो कैसे लिखेंगे, ट्वेल्व को सेवन से डिवाइड कर देंगे। तो देखिए सेवन वन ज़ा सेवन, ट्वेल्व में से सेवन माइनस करेंगे क्या आएगा फाइव। तो मिक्स फ्रैक्शन में से कैसे लिखेंगे, one and five upon seven, one and five upon seven. अब फोर्थ पार्ट देखिए दिया गया five into two upon nine. इसमें भी हम देखेंगे क्या न्यूमरेटर और डिनोमिनेटर वन के अलावा किसी एक ही नंबर से डिवाइड हो रहे हैं। तो देखिए टू और नाइन ये दोनों वन के अलावा किसी एक नंबर से डिवाइड नहीं हो रहे, ना ही फाइव और नाइन ये वन के अलावा किसी एक ही नंबर से डिवाइड हो रहे। तब इन्हें मल्टीप्लाई कर लेंगे। कैसे करेंगे, देखिए न्यूमरेटर को न्यूमरेटर से मल्टीप्लाई करा, फाइव को टू से मल्टीप्लाई करा क्या आएगा फाइव टू ज़ा टेन, फाइव के अपॉन में क्या है वन है, जिस नंबर के अपॉन में कुछ ना हो यानी वन होता है। तो अब डिनोमिनेटर को डिनोमिनेटर से करेंगे, देखिए वन को नाइन से मल्टीप्लाई करा क्या है नाइन, तो क्या है मल्टीप्लाई करने पर टेन अपॉन नाइन। अब इसे लोवेस्ट फॉर्म में लिखना है तो देखिए टेन और नाइन ये दोनों वन के अलावा किसी एक ही नंबर से डिवाइड नहीं होते, तो टेन अपॉन नाइन ये इसकी लोवेस्ट फॉर्म ही है। अब टेन अपॉन नाइन को मिक्स फ्रैक्शन में लिखना है तो टेन को नाइन से डिवाइड करेंगे। तो देखिए नाइन वन ज़ा नाइन, टेन में से नाइन माइनस करा क्या आया वन, तो मिक्स फ्रैक्शन में से कैसे लिखेंगे one and one upon nine, one and one upon nine. अब फिफ्थ पार्ट देखिए दिया गया two upon three into four. अब इसमें भी सबसे पहले हम ये देखेंगे कि क्या न्यूमरेटर और डिनोमिनेटर वन के अलावा किसी एक ही नंबर से डिवाइड हो रहे हैं। अगर डिवाइड हो रहे होंगे तो पहले उन्हें डिवाइड कर लेंगे। तो यहाँ पे देखिए न्यूमरेटर टू है और यहाँ डिनोमिनेटर थ्री है। तो देखिए न्यूमरेटर डिनोमिनेटर ये दोनों वन के अलावा किसी एक ही नंबर से डिवाइड नहीं हो रहे हैं। इसी तरफ यहाँ पे फोर न्यूमरेटर है और थ्री डिनोमिनेटर है, फोर और थ्री ये दोनों भी वन के अलावा किसी एक ही नंबर से डिवाइड नहीं हो रहे हैं। तो अब इन्हें मल्टीप्लाई कर लेंगे। तो देखिए न्यूमरेटर को न्यूमरेटर से मल्टीप्लाई करा, टू को फोर से मल्टीप्लाई करेंगे क्या आएगा टू फोर ज़ा एट, अपॉन में क्या आएगा डिनोमिनेटर को डिनोमिनेटर से ही मल्टीप्लाई करेंगे, फोर के अपॉन में क्या है वन, थ्री को वन से मल्टीप्लाई करा क्या आया थ्री।
तो क्या आया मल्टीप्लाई करने पर एट अपॉन थ्री। अब देखिए एट अपॉन थ्री को लोवेस्ट फॉर्म में लिखना है तो देखिए एट और थ्री ये दोनों वन के अलावा किसी एक ही नंबर से डिवाइड नहीं हो रहे हैं, तो एट अपॉन थ्री ये लोवेस्ट फॉर्म में ही है। अब एट अपॉन थ्री को मिक्स फ्रैक्शन में लिखेंगे तो एट को थ्री से डिवाइड करेंगे। देखिए एट को थ्री से डिवाइड करेंगे तो क्या आएगा, थ्री टू ज़ा सिक्स, एट में से सिक्स माइनस करें टू, तो क्या आएगा मिक्स फ्रैक्शन में two and two upon three. इस तरह से लिखेंगे मिक्स फ्रैक्शन में two and two upon three. Six part देखिए दिया गया five upon two into six, ठीक है। अब इसमें भी पहले देखेंगे कि क्या न्यूमरेटर और डिनोमिनेटर वन के अलावा किसी एक ही नंबर से डिवाइड हो रहे हैं। तो देखिए फाइव और टू ये दोनों वन के अलावा किसी एक ही नंबर से डिवाइड नहीं हो रहे हैं। अब देखिए टू और सिक्स ये दोनों वन के अलावा एक ही नंबर से डिवाइड हो रहे हैं। देखिए दोनों टू से डिवाइड हो रहे हैं, टू वन ज़ा टू, टू थ्री ज़ा सिक्स। अब देखिए मल्टीप्लाई कर लेंगे, फाइव इंटू थ्री है, फाइव को थ्री से मल्टीप्लाई करा के आया फाइव थ्री ज़ा फिफ्टीन। अपॉन में देखिए वन आएगा, वन को चाहे लिखे ना लिखे एक ही बात है, तो क्या आया आंसर फिफ्टीन। अब सेवन्थ पार्ट देखिए दिया गया eleven into four upon seven. इसमें भी देखेंगे सबसे पहले कि क्या न्यूमिरेटर और डिनोमिनेटर वन के अलावा किसी एक ही नंबर से डिवाइड हो रहे हैं। तो देखिए फोर और सेवन वन के अलावा किसी एक ही नंबर से डिवाइड नहीं हो रहे हैं, ना ही इलेवन और सेवन वन के अलावा किसी एक ही नंबर से डिवाइड हो रहे हैं। तो इन्हें मल्टीप्लाई कर लेंगे, न्यूमिरेटर को न्यूमिरेटर से मल्टीप्लाई करेंगे, इलेवन को फोर से मल्टीप्लाई करा के आया फोर्टी फोर और अपॉन में क्या आएगा देखिए इलेवन के डिनोमिनेटर में क्या है वन, जिसके अपॉन में या कह लीजिए जिस नंबर के डिनोमिनेटर में कुछ ना दिया हो यानी उसके अपॉन में क्या होता है वन, तो इलेवन के अपॉन में वन है, वन को सेवन से मल्टीप्लाई करा क्या आया सेवन। तो देखिए क्या आया फोर्टी फोर अपॉन सेवन। अब इसे लोवेस्ट फॉर्म में लिखना है तो देखिए फोर्टी फोर और सेवन ये दोनों वन के अलावा किसी एक ही नंबर से डिवाइड नहीं होते हैं, तो फोर्टी फोर अपॉन सेवन ये लोवेस्ट फॉर्म में ही है। अब फोर्टी फोर अपॉन सेवन को मिक्स फ्रैक्शन में लिखना है तो क्या करेंगे फोर्टी फोर को डिवाइड करेंगे सेवन से, तो देखिए सेवन सिक्स आ फोर्टी टू, फोर में से टू माइनस करा टू आया, रिमाइंडर क्या बचा टू। तो इसे मिक्स फ्रैक्शन में देखिए कैसे लिखेंगे six and two upon seven, two upon seven. अब एट पार्ट देखिए दिया गया twenty into four upon five. इसमें भी देखेंगे सबसे पहले कि क्या न्यूमिरेटर और डिनोमिनेटर वन के अलावा किसी एक ही नंबर से डिवाइड हो रहे हैं। अगर हो रहे होंगे तो पहले उन्हें डिवाइड करेंगे। तो देखिए फोर और फाइव ये दोनों वन के अलावा किसी एक ही नंबर से डिवाइड नहीं हो रहे हैं, ठीक है। अब यहाँ देखिए ये ट्वेंटी न्यूमिरेटर है और फाइव डिनोमिनेटर है। अब यहाँ पे देखिए ट्वेंटी और फाइव ये दोनों वन के अलावा फाइव से डिवाइड हो रहे हैं। देखिए फाइव वन ज़ा फाइव, फाइव फोर ज़ा ट्वेंटी, ठीक है। अब फोर को फोर से मल्टीप्लाई करेंगे क्या आएगा फोर फोर ज़ा सिक्सटीन, तो आंसर क्या आया सिक्सटीन।
अब नाइन्थ पार्ट देखिए दिया गया thirteen into one upon three. इसमें भी पहले देखेंगे कि क्या न्यूमिरेटर और डिनोमिनेटर वन के अलावा किसी एक ही नंबर से डिवाइड हो रहे हैं। तो देखिए वन और थ्री ये दोनों वन के अलावा किसी एक ही नंबर से डिवाइड नहीं हो रहे, ना ही थर्टीन और थ्री वन के अलावा किसी एक ही नंबर से डिवाइड हो रहे। तो अब इन्हें मल्टीप्लाई कर लेंगे, न्यूमिरेटर को न्यूमिरेटर से मल्टीप्लाई करेंगे, थर्टीन को वन से मल्टीप्लाई करा क्या आया थर्टीन, और अपॉन में क्या आएगा देखिए थ्री आएगा, क्योंकि यहाँ डिनोमिनेटर में वन है, वन को थ्री से मल्टीप्लाई करेंगे थ्री आएगा। तो क्या है थर्टीन अपॉन थ्री। अब देखिए थर्टीन और थ्री ये दोनों वन के अलावा किसी एक ही नंबर से डिवाइड नहीं होते हैं, ठीक है। तो थर्टीन अपॉन थ्री ये लोवेस्ट फॉर्म ही है। अब थर्टीन अपॉन थ्री को मिक्स फ्रैक्शन में लिखेंगे तो थर्टीन को थ्री से डिवाइड कर लेंगे, थर्टीन को थ्री से डिवाइड करेंगे तो देखिए थ्री फोर ज़ा ट्वेल्व, थ्री में से टू माइनस करा वन, क्या आया four and one upon three, four and one upon three. तो four and one upon three ये मिक्स्ड फ्रैक्शन है, ठीक है। अब टेंथ पार्ट देखिए दिया गया है fifteen into three upon five. इसमें भी सबसे पहले देखेंगे कि क्या न्यूमरेटर और डिनोमिनेटर वन के अलावा किसी एक ही नंबर से डिवाइड हो रहे हैं। तो देखिए थ्री और फाइव ये दोनों वन के अलावा किसी एक ही नंबर से डिवाइड नहीं हो रहे हैं, पर फाइव और फिफ्टीन ये दोनों जो हैं वन के अलावा फाइव से डिवाइड हो रहे हैं। देखिए फाइव वन ज़ा फाइव, फाइव थ्री ज़ा फिफ्टीन, ठीक है। अब थ्री को थ्री से मल्टीप्लाई करेंगे तो क्या आएगा थ्री थ्री ज़ा नाइन, तो आंसर क्या आया नाइन। तो आज इस वीडियो में हमने क्वेश्चन नंबर थ्री सोल्व करा। अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो please like share and subscribe. Thank you.